नमस्कार, मैं देवाशीष सिंह राय। पिछले वीडियो में हम लोग सीखे थे ता, किनार वाला ता, ये एक उंगली वाला ता और चार उंगली वाला ता स्याही में। अब हम लोग हम लोग ये भी सीखे थे दग्गा में घे, ऐसे होता है घे घे ये उंगली से भी बजाया जा सकता है और इससे भी बजाया जा सकता है। घे, ये भी घे है, ये भी घे है, ये के है या क। तो इसका लेसन आज हम सीखेंगे कि इसको इम्प्रूव करने के लिए, घे को इम्प्रूव करने के लिए क्या प्रैक्टिस करना चाहिए।
संगीत को सही ढंग से सीखने और समझने के लिए Indian music art mobile application download करें।
GheGhe TeTe के के तेटे, घे घे ते टे, घे घे ते टे, के के ते टे, घे घे ते टे, इसी को बजाते जाना है। घे घे ते टे, घे घे ते टे, के के ते टे, घे घे ते टे। अब घे घे मैं ये उंगली शुरू में बजा रहा हूँ, उसके बाद ये ये उंगली आ रहा है। अब उल्टा भी कर सकते हैं, कोई दोनों चीज़ ही सही है, गलत कुछ नहीं है। घे घे, ये भी घे घे है और ये भी घे घे है। तो घे घे ते टे, घे घे ते टे, के के ते टे, घे घे ते टे, इसी को बजाते जाइए। ये एक लेसन हो गया। इसको जब आप लोग थोड़ा स्पीड में बजाएंगे, कुछ देर प्रैक्टिस करने के बाद जब स्पीड आ जाएगा हाथ में, तब ये कैसा सुनने में लगेगा। अब देखिए, GheGhe TeTe GheGhe TeTe के के तेटे GheGhe TeTe GheGhe TeTe GheGhe TeTe के के तेटे GheGhe TeTe GheGhe TeTe GheGhe TeTe के के तेटे GheGhe TeTe GheGhe TeTe के के तेटे GheGhe TeTe GheGhe TeTe GheGhe TeTe के के तेटे GheGhe TeTe. ये और भी इसको स्पीड में बजाया जा सकता है। अब जितना भी रियाज करेंगे उतना ही स्पीड में जाएगा। अब ये जो स्पीड है, आप अगर सोचेंगे कि शुरू में ही ये स्पीड में आप बजा सकेंगे तो ये नहीं हो सकता है। आपको पहले शुरू शुरू में आपको कम लय में आपको रियाज करना पड़ेगा। 400 बार, 500 बार, 4-5 मिनट तक आपको बजाना है मिनिमम। घे घे ते टे, घे घे ते टे, के के ते टे, घे घे ते टे, ये स्पीड में ही बजाना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। अब ये आप खुद समझ सकते हैं कि आपका ठीक हो रहा है कि नहीं, आवाज़ सही आ रहा है कि नहीं।
ये दग्गा का और ये तबला का दोनों का साउंड बैलेंस आ रहा है कि नहीं। अब जब आपको लगेगा कि ठीक हो रहा है, हाँ, तो आप थोड़ा स्पीड बढ़ा लीजिए। GheGhe TeTe GheGhe TeTe के के ते टे GheGhe TeTe, इस स्पीड में आप बजाइए, 400 बार 500 बार बजाइए, तो अपने आप आपका स्पीड थोड़ा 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 करके बढ़ता जाएगा। अब हम लोग ये घेघे का एक और लेसन सीखेंगे, जिसमें ये ये ता है और ये इसको हम ना भी बोल सकते हैं, ये ना का यूज़ होगा तो सुनने में थोड़ा बेटर लगेगा, मोनोटोनस नहीं होगा और रियाज करने में भी अच्छा लगेगा। देखिए, GheGhe GheGhe TeTe GheGhe GheGhe TeTe GheGhe NaNa, इसी को बजाते जाना है। GheGhe GheGhe TeTe GheGhe GheGhe TeTe GheGhe NaNa ghe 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 ते। अब ये इस लय में आप प्रैक्टिस कीजिए, बाद में ये भी आप स्पीड में बजा सकेंगे, थोड़ा थोड़ा करके स्पीड बढ़ाना। GheGhe GheGhe TeTe GheGhe GheGhe TeTe GheGhe NaNa ghe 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 ते टे GheGhe GheGhe ते टे GheGhe NaNa. इस स्पीड में भी आप बजा सकते हैं, लेकिन शुरू में नहीं, शुरू में थोड़ा आहिस्ता, फिर धीरे धीरे करके स्पीड बढ़ाना है। अब इसका अब मुदी या हम जो पहले सीखे थे, इसको खाली पा, पार्ट भी बोलता है, खाली भी इसको कहा जाता है। तो ये खाली पार्ट भी आप रियाज कर सकते हैं, ऐसे ही रियाज कर सकते हैं। ये खाली पार्ट GheGhe GheGhe TeTe GheGhe GheGhe TeTe GheGhe NaNa हो गया। इसके बाद के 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 ते टे के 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 ते टे GheGhe NaNa, तो एक साथ टोटल GheGhe GheGhe TeTe GheGhe GheGhe TeTe GheGhe NaNa के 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 ते टे के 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 ते टे GheGhe NaNa. ये सिर्फ प्रैक्टिस के लिए, इसको अब रियाज कीजिए तो आपका दग्गा का डेवलपमेंट होगा। और ये जो मैंने मुदी पार्ट या खाली पार्ट आप कह सकते हैं बजाया, के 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 ते टे, तो मैंने ऐसे ऐसा ही बजाया है। हाँ, तो आप ये ये उंगली का भी आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे घे घे दोनों यूज़ हो रहा है, इसलिए हम इसको बहुत स्पीड में बजा सकता है, इसलिए ये बहुत स्पीड तक जाता जाता है। GheGhe GheGhe TeTe GheGhe GheGhe TeTe. अब अगर आप खाली जब बजाएंगे तब अगर इसी से ही बजाएंगे के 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 ते टे के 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 ते टे के के ते टे, तो उतना स्पीड तक शायद नहीं जाएगा। इसलिए आप ये भी कर सकते और इसका भी प्रैक्टिस कीजिए, के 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 ते टे, ये उंगली का भी प्रैक्टिस खाली पोर्शन जब बजाएंगे तब इसका भी आप रियाज कीजिए, के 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 ते टे के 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 ते टे GheGhe NaNa.
घे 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 ते टे घे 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 ते टे घे घे NaNa के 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 ते टे के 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 ते टे घे घे NaNa. ये थोड़ा मुश्किल है, लेकिन अब धीरे धीरे कीजिए, ये भी प्रैक्टिस हो जाएगा। के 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 ते टे के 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 ते टे घे घे NaNa. लेकिन शुरू में आप ऐसे ही बजाइए, ऐसे बजाते बजाते फिर इसका प्रैक्टिस कीजिए।
वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपनी बातें कमेंट कीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑल सेलेक्ट करके रखिए ताकि जब भी न्यू वीडियो अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल जाए।